दोस्तों, आप लोगों में से बहुत सारे लोग आए दिन सेब का सेवन करते होंगे और आप में से कुछ लोग सेब के छिलके को उतार कर तो वहीं कुछ लोग सीधे तौर पे छिलके के साथ जो है सेब का सेवन करते होंगे। लेकिन क्या कभी आपने सेब के छिलके से बनी चाय का सेवन किया है? क्या आप इसके फायदों के बारे में जानते हैं? अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको हम बताना चाहेंगे कि सेब के छिलके के चाय का सेवन आपके लिए बहुत ही गुणकारी साबित हो सकता है। एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन जैसे तत्वों से भरा होने के कारण इसके सेवन से स्वास्थ्य से जुड़ी कई सारी समस्याओं में बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिल सकता है। तो आइए जानते हैं कि वो कौन कौन सी समस्या है जिसके अंदर सेब के छिलके की अगर चाय पीते हैं तो उसका बेनिफिट्स आपको तुरंत देखने को मिलेगा। बहुत ही इंफॉर्मेटिव Video होने वाली है, समझने के लिए Video के साथ अंत तक बने रहें। Video पसंद आती है तो प्लीज Video को लाइक करें और अपने मित्रों के साथ शेयर भी करते रहें। आइए दोस्तों, आगे हम लोग बात करते हैं। सबसे पहला फायदा है आपके स्किन के लिए। स्किन से जुड़ी समस्याओं से बचने के लिए और अपनी स्किन को ग्लोइंग और चमकदार बनाने के लिए आप सेब के छिलके की चाय का सेवन कर सकते हैं। सेब के छिलके की चाय पीने से आपके स्किन के दाग धब्बे दूर होंगे और आपकी स्किन की चमक बढ़ती है, क्योंकि सेब के छिलके में विटामिन और पोषक तत्वों की प्रचुर मात्रा पाई जाती है जो त्वचा को स्वस्थ, ग्लोइंग और सॉफ्ट बनाने में मदद करती है। उसके बाद अगला जो उपाय है वो है पाचन में सुधार के लिए। अगर आप डेली का जंक फूड खा खाकर आप अपना पाचन खराब कर चुके हैं और आए दिन आपको पाचन से जुड़ी हुई कोई ना कोई समस्याएं होती रहती है, तो उससे निजात दिलाने के लिए सेब के छिलके का चाय आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है, क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो आपके पाचन क्रिया को सुधारने का काम करता है और पाचन से जुड़ी समस्याओं को भी दूर करने में आपकी मदद करता है। ऐसे में नियमित रूप से सेब के छिलके की चाय पीने से आपके पेट में गैस, अपच और ब्लोटिंग की समस्या आसानी से दूर हो जाती है। इसके बाद अगला जो फायदा है वो है वजन को कम करने के लिए। आज के भागदौड़ भरी जिंदगी में असंतुलित खान पान के कारण लोगों में मोटापे की समस्या बहुत ही तेजी से बढ़ रही है, जिसके कारण बहुत सारे लोग बुरी तरह से इस समस्या से ग्रसित हुए पड़े हैं। इतना ही नहीं, मोटापा शरीर में दूसरी बीमारियों को भी बढ़ाने का काम करता है। ऐसे में आप अपने वजन को कंट्रोल रखने और मोटापे से छुटकारा पाने के लिए भी आप रोजाना सुबह सेब के छिलके के चाय का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, इसलिए इसके नियमित रूप से सेवन करने से शरीर का फैट बर्न होता है। उसके बाद अगला जो फायदा है वो है दिल के लिए। आयुर्वेद में सेब के छिलके की चाय को दिल के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद बताया गया है, क्योंकि इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट गुण दिल से जुड़ी बीमारियों के खतरे को कम कर दिल को स्वस्थ बनाए रखने का काम करता है। ऐसे में अगर आप दिल से जुड़ी समस्याओं से जूझ रहे हैं तो आप सेब के छिलके से बनी चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपके सेहत को बहुत ही अच्छा लाभ पहुंचाने का काम करता है। उसके बाद अगला जो फायदा है वो है जोड़ों के दर्द में।
ढलती उम्र के साथ लोगों में दर्द तथा गठिया की समस्या अधिकतर देखने को मिलती है, जो लोगों का चलना फिरना दुश्वार कर दिया करते हैं। ऐसे में सेब के छिलके में मौजूद गुण जोड़ों के दर्द को ठीक करने में मदद करते हैं। इसीलिए नियमित रूप से सेब के छिलके से बनी चाय पीने से जोड़ों के दर्द और गठिया की समस्या में भी बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। तो अभी तो हम लोगों ने देखा इसके फायदे के बारे में। अब हम बात करते हैं कि आखिर में इसकी चाय बनेगी कैसे। तो इसके लिए एक कटोरी सेब का छिलका लें और उसे अच्छी तरह से साफ कर लें। अब उसमें एक गिलास पानी तथा दालचीनी के दो टुकड़ों को डालकर इसे अच्छी तरह से उबालें और जब यह पक जाए तो इसे एक कप में छान लें और हल्का ठंडा हो जाने दें। इसमें एक चम्मच शहद डालकर इसका सेवन करें। यह आपकी सेहत को बहुत ही अच्छा लाभ पहुंचाएगा और रामबाण औषधि की तरह काम करेगा। बस ध्यान रखें कि शहद आपको यह चाय ठंडी होने के बाद ही मिलाना है, ना कि आपको इसको गर्म चाय में डाल करके मिलाना है या उसके साथ में डाल करके आपको उबालना है, नहीं तो ये जहर बन सकता है। तो दोस्तों, ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।